Hello and welcome to Prayag Career Institute's English class. यह video learn to write and speak essential English के लिए है। आज इस वीडियो में हम एक्टिव और पैसिव वॉइस में शुड से संबंधित हिंदी के सेंटेंसेस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करना सीखेंगे। शुड का प्रयोग किसी को सलाह देने के लिए या फिर कोई अनुमान लगाने के लिए किया जाता है। हिंदी में हम इसके लिए कहते हैं चाहिए। चाहिए शब्द सलाह देने के लिए और अनुमान लगाने के लिए प्रयोग किया जाता है। अनुमान सामान्य रूप से अनुमान लगाने के लिए और सामान्य रूप से सलाह देने के लिए। किसी को हम सामान्य सलाह देते हैं और हम यह कहते हैं कि यह करना उचित है, अर्थात हम यह कह, इसका मतलब यह नहीं होता है कि यही अंतिम विकल्प है। सामान्य सलाह होती है तो सामान्य सलाह देने के लिए ऐसे सेंटेंसेस जिनके लास्ट में चाहिए आता है वहाँ पर हम शुड का प्रयोग करते हैं। वैसे शैल का पास्ट शुड होता है और इसको इनडायरेक्ट स्पीच में भी हम शैल का शुड करते हैं, लेकिन यहाँ पर जो शुड का प्रयोग है वह सलाह देने के लिए किया जाता है और एक प्रयोग परमिशन मांगने के लिए भी किया जाता है, उस पर भी हम बात करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम इसके फॉर्मूलाज को समझते हैं। फॉर्मूलाज में सबसे पहले active voice, subject plus should plus first form of the verb plus object चाहिए। जैसे तुमको जाना चाहिए, तुमको पुस्तक पढ़नी चाहिए, तुमको अपने बड़ों की बात माननी चाहिए, तुम्हें रोज़ाना स्कूल जाना चाहिए, हमको अपने धर्म ग्रंथ पढ़ने चाहिए, इस तरह से आ, इन आ, ये इस तरह के सेंटेंसेस हम इस फॉर्मूला से ट्रांसलेट कर लेते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट शुड, फिर first form of the verb आती है इसमें। इसी तरह से subject plus should have plus third form of the verb plus object, ये परफेक्ट फॉर्म होती है एक तरह से, और जिनमें भी ये फॉर्मूला यूज़ किया जाता है उन सेंटेंसेस में चाहिए था, हिंदी के जो सेंटेंसेस होते हैं उनके लास्ट में चाहिए था शब्द आता है। जैसे तुम्हें पढ़ना चाहिए था, तुम्हें समझना चाहिए था, तुम्हें सुनना चाहिए था, तुम्हें घर पर आना चाहिए था, तुम्हें आ, उनसे पूछना चाहिए था, इस तरह के सेंटेंसेस कहने के लिए हम should have plus third form of the verb plus object का प्रयोग करते हैं। जैसे तुम्हें घर आना चाहिए था, you should have come to home. तुम्हें बात समझनी चाहिए थी, you should have understood talk. तुम्हें आ, काम करना चाहिए था, you should have done work. तो इस तरह से ये सेंटेंसेस हम ट्रांसलेट करते हैं।
ये होता है should plus आई या फिर वी भी कह सकते हैं, लेकिन यूजुअली हम परमिशन मांगने के लिए यहाँ आई का ही प्रयोग करते हैं किसी एक व्यक्ति के लिए। मतलब परमिशन कोई भी मांगेगा तो वह आई कह करके ही मांगेगा। जैसे मैं मांगूंगा तो आई कह के ही मांगूंगा, आप कहीं मांगेंगे किसी से तो आप भी किसी से मांगेंगे तो आई कह करके ही मांगेंगे। तो उस स्थिति के लिए होता है। जब ऐसे सेंटेंसेस जिनमें हम कहते हैं क्या मैं जाऊं, ये एक तरह के परमिशन मांगने वाले ही होते हैं। क्या मैं जाऊं, क्या मैं कल आऊं, क्या मैं पानी लाऊं, क्या मैं पानी पीऊं, क्या मैं बैठ जाऊं, क्या मैं उठ जाऊं, क्या मैं चला जाऊं, <coughs> क्या मैं कल अपने पापा को लेकर आऊं, क्या मैं मम्मी को लेकर आऊं। तो ये सभी सेंटेंसेस एक तरह से परमिशन मांगने वाले ही होते हैं। हालांकि इसमें आ, ये जो फॉर्मूला है should plus first form of the verb plus object, should plus I plus first form of the verb plus object. और अगर हम यहाँ पर वी कर देंगे, आई की जगह वी भी हो सकता है, तो should we, तो should we मतलब हम, मैं अकेला ना हो करके, आई ना हो करके, आई के साथ फिर और भी कोई है तो मिल करके तब हम कहते हैं वी। तो तब भी यही इसका मीनिंग होगा। तब ऊ की आवाज़ ना हो करके क्या हम जाएं, क्या हम कल आएँ, तब फिर इसका जो आ, मतलब अंत अंत में जो शब्द आएंगे वो इस तरह से स्वर चेंज हो जाएगा। क्या हम जाएं, क्या हम आएं, क्या हम पढ़ें, क्या हम कल बात करें, क्या हम कल फ़ोन करें, तब फिर इस तरह के शब्द आने लगेंगे ला, रा, लास्ट में। तो क्या मैं आऊँ यानी should I should I come now या should I go now, should I ask you a question now, इस तरह के सेंटेंसेस इससे हो जाते हैं। Subject should be plus noun और एडजेक्टिव, तो होगा और होना चाहिए। जैसे ये गैस करने के लिए, अनुमान लगाने के लिए, और ये आ, ये सेंटेंसेस होते हैं जैसे कि कमरे में कोई आ, है, मतलब लाइट जल रही है, कोई होगा यानी होना चाहिए कोई, आ, मतलब कहीं से कोई आवाज़ आ रही है, कोई वहाँ अंधेरे में से कोई आवाज़ आ रही है, वहाँ कोई होगा यानी कोई होना चाहिए। इस तरह से आ, वह रोज़ाना मतलब एक ही का जोड़ी कपड़े पहनता है, गरीब होगा यानी मेरे हिसाब से या मेरे अनुमान से उसे गरीब होना चाहिए। इसी तरह से आ, आ, मतलब ऐसे ही, तो इसी तरह से अनुमान लगाने के लिए हम should plus first form, should be plus noun का यूज़ करते हैं। Subject should be plus noun और एडजेक्टिव, तो ये होगा होना चाहिए के लिए, ऐसे सेंटेंसेस के लिए ये हम फॉर्मूला यूज़ करते हैं, should be plus noun और एडजेक्टिव, होगा होना चाहिए के लिए।
जैसे मैंने कहा कि कमरे में लाइट जल रही है, वहाँ कोई होगा तो there is light in the room और the light in the room is on, there should be somebody और there should be somebody in the room. इस तरह से somebody is, a sound is coming from the dark, there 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 should be somebody. तो इस तरह से हम ये सेंटेंसेस ट्रांसलेट कर सकते हैं। इसी तरह से इसी को अगर हमें पास्ट में बोलना है तो होगा, होना चाहिए था, यानी मतलब मेरा कोई, यानी वहाँ पे कोई मिला नहीं लेकिन होना चाहिए था, यानी तुम्हें तो इस समय दिल्ली में होना चाहिए था, तो you should have been in Delhi. तो इसी तरह से उसे तो तुम्हारा भाई होना चाहिए था, he should have been your brother, यानी जैसी मुझे बातें बताई गई थी उस तरह से उसे गरीब होना चाहिए था, he should have been poor. तो इस तरह से आइडिया लगाने के लिए, जैसे ये दरवाज़ा जिस तरह से खुला है उस तरह से इस कमरे में कोई होना चाहिए था, as this room is open there should have been somebody in this room, कोई इस व्यक्ति, कोई उसमें होना चाहिए था, ठीक है। There should have been money in the pocket, जैसे यहाँ पे कपड़े रखे हैं, the way the the clothes have been put here there should have been some money in the pocket, pocket में कुछ पैसे होने चाहिए थे। तो इस तरह से होना चाहिए था के लिए should have been plus noun और एडजेक्टिव हम यहाँ लगाते हैं। जैसे यह कमरा बड़ा होना चाहिए था तो should have been big, ऐसे हम कहेंगे। ये होना चाहिए था मतलब गैस करने के लिए होता है ये, हालांकि सलाह देने के लिए भी हो सकता है, सलाह भी दी जा सकती है और गैस भी किया जा सकता है। <coughs> गैस मतलब अनुमान लगाना, तो अनुमान लगाने के लिए भी हम चाहिए शब्द का प्रयोग करते हैं, तो इससे अनुमान भी लगाया जा सकता है और लगाने के लिए प्रयोग किया जा सकता है, किया जाता है, और सलाह देने के लिए भी प्रयोग किया जाता है। इसी तरह से हम कहते हैं कि अगर तुम मेरे घर आओ तो मैं तुमको एक फिल्म दिखाऊंगा, तो if subject should plus first form of the verb plus object, यानी अगर प्लस ओ, अगर ओ मतलब अगर तुम मेरे घर आओ, अगर तुम मेरी बात मानो, अगर तुम मुझसे एक प्रश्न पूछो, अगर तुम मेरी मदद करो, अगर तुम अपने कपड़े मुझे दे दो, या अगर तुम मेरा काम करो, अगर तुम आ, मेरे साथ चलो, इस तरह से हम कहते हैं। तो मैं तुम्हारे लिए बदले में कुछ करूंगा, जैसे मैं तुम्हारे साथ चलूंगा, मैं तुम्हारा दोस्त बनूंगा, मैं भी तुम्हारी मदद करूंगा, मैं तुम्हें कुछ पैसे दूंगा। तो इस तरह के सेंटेंसेस कहने के लिए subject would first form of the verb plus object. तो इसी बात को अगर हम यहाँ देखें, इफ पहले आया है बाद में शुड आया है, अगर शुड को हम पहले लिख देंगे तो फिर हमें इफ लेने लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती, और should subject plus first form of the verb plus object, यानी अगर ओ।
यानी इसको हम सेम सेंटेंस ऐसे भी लिख सकते हैं, उसके बाद सब्जेक्ट वुड, ये मीन्स सेम सेंटेंस हम यहाँ ऐसे लिख सकते हैं, तो प्लस गागे की। इसके बाद है पैसिव वॉइस। पैसिव वॉइस में क्या होता है कि रियल सब्जेक्ट या नहीं होता है, ग्रामेटिकल सब्जेक्ट लिखा जाता है। तो ये grammatical subject should be plus third form of the verb, यानी बिना रियल सब्जेक्ट के हम कहते हैं चाहिए, तो फिर हम ये should be plus third form use कर लेते हैं। और चाहिए था उसके लिए हम should have been plus third form use करते हैं। बाकी देखिए इसमें <clears throat> इसका कोई, इसमें ये एक्टिव वॉइस में यूज़ होता है, और अगर होगा पैसिव में होगा तो आई तो नहीं वहाँ पर होगा, और अगर होगा तो भी फिर यही वाली फॉर्म हो जाएगी, should be plus third form of the verb, ठीक है। एंड, uh, इस तरह से इसमें शुड बी प्लस नाउन है तो इसका कोई पैसिव नहीं बनेगा, इसका भी कोई पैसिव नहीं बनेगा, और अगर इसका भी बनेगा तो इफ़, uh, मतलब should be plus third form ही हो जाएगा, इसलिए हमने यहाँ नहीं लिखा है, क्योंकि इफ़ के बाद फिर ये subject should plus first form है तो ये भी क्या हो जाएगा, should be plus third form ही हो जाएगा। तो इस तरह से ये, अ, हमने सभी इसके फॉर्मूलाज को हमने समझा। अब इसके बाद एक एक सेंटेंस हमने यहाँ पर लिखा हुआ है। एक एक सेंटेंस हम इसलिए लिखते हैं क्योंकि बोर्ड पर बहुत ज़्यादा जगह नहीं होती है और <clears throat> उतना ही वीडियो भी बनाया जा सकता है, बहुत ज़्यादा लंबी बात नहीं की जा सकती है, तो इसलिए एक एक सेंटेंस ही हम लेते हैं। और समझदार बच्चों के लिए एक एक सेंटेंस भी काफ़ी होता है, वो इससे भी बोर हो जाते हैं। तो पहला सेंटेंस है तुम्हें एक काम करना चाहिए, तो ये एक तरह की सलाह है। लास्ट में चाहिए आ गया, शुरू में, अ, सब्जेक्ट है, तो इस का सब्जेक्ट क्या है, तुम्हें चाहिए के लिए एक्टिव वॉइस से किसको काम करना चाहिए, तुम्हें करना चाहिए। तो एक्टिव वॉइस से एक्टिव वॉइस के फॉर्मूला हम लेंगे। सबसे पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या है, तुम्हें, तुम्हें लिख दिया हमने, और तुम्हें के मीन्स you लिख दिया, और यू के बाद फिर शुड, तो हमने शुड लिख दिया, फिर first form of the verb, तो first form of the verb do लिख दिया। अ, वर्ब क्या है, काम करना चाहिए, काम करने की अंग्रेजी मतलब करना चाहिए, करना की अंग्रेजी डू, तो हमने डू लिख दिया। अब क्या करना चाहिए, एक काम करना चाहिए, तो एक काम इसमें हमने ऑब्जेक्ट बना दिया और हमने वर्ब के बाद लिख दिया you should do one work, हो गया। अब उसे अखबार पढ़ना चाहिए था, तो ये चाहिए था वाला फॉर्मूला हो गया जिसमें should have plus third form, तो सब्जेक्ट क्या है उसे, उसे की इंग्लिश ही, उसके बाद शुड हैव, फिर थर्ड फॉर्म रेड, इसकी स्पेलिंग यही रहती है, स्पेलिंग वही रहती है लेकिन प्रोनाउंसिएशन चेंज हो जाता है, और रीड की जगह रेड पढ़ने लगते हैं इसको, he should have read a newspaper, उसे अखबार पढ़ना चाहिए था, he should have read a newspaper हो गया। क्या मैं अब जाऊँ, शुड आई गो नाउ, ये इस तरह से हो गया। क्या मैं, अ, जाऊँ, शुड आई गो नाउ, क्या मैं कल आऊँ, should I come tomorrow now, क्या मैं वहाँ बैठ जाऊँ, should I sit there, should I, क्या मैं खड़ा हो जाऊँ, should I stand up now, क्या मैं, अ, टीवी देख लूँ, शुड आई वॉच टीवी।
वह तुम्हारा भाई होगा तो he should be your brother, he will be your brother भी हो सकता है, he should be your brother भी हो सकता है। इसी तरह से पीडीपी को देशभक्त पार्टी होना चाहिए था, PDP should have been a patriot party, इसी तरह से हो गया। और should have been, should have been हो गया, उसके बाद फिर नाउन हो गया, तो PDP should have been a patriot party. अगर तुम मेरी बात मानो तो मैं तुम्हारी मदद करूंगा, तो if you should, तो if you should obey my talk, अगर तुम मेरी बात मानो, if subject should plus first form of the verb, तो if you should obey my talk I would help you, अगर तुम मेरी बात मानो तो मैं तुम्हारी मदद करूंगा, I would help you. यहाँ देखिए, यहाँ पर देखिए वुड ही आएगा, जब यहाँ शुड आएगा तो यहाँ पर वुड ही आएगा और वुड की जगह यहाँ कुछ और नहीं आएगा, ये ध्यान रखेंगे। इसके बाद है पैसिव वॉइस। पैसिव वॉइस में अदालत में सच बताया जाना चाहिए, यानी कौन बताए सच पता नहीं, तो इसलिए अदालत में सच बताया जाना चाहिए, ये पैसिव वॉइस में हो गया। क्या बताना चाहिए अदालत में, तो सच बताना चाहिए, तो सच इसमें सब्जेक्ट हो गया, तो क्या है सच, the truth, <clears throat> उसके बाद should be, उसके बाद थर्ड फॉर्म, तो थर्ड फॉर्म क्या है, बताना चाहिए, बताना, बताया जाना चाहिए। बताने की इंग्लिश टेल, टेल की थर्ड फॉर्म टोल्ड, तो the truth should be told. अब कहाँ बताया जाना चाहिए सच, अदालत में, तो इसलिए अदालत हमने लास्ट में लिख दिया, the truth should be told in court, the truth should be told in court, अदालत में सच बताया जाना चाहिए। चोरों को गिरफ्तार किया जाना चाहिए, तो चोरों को किसको गिरफ्तार किया जाना चाहिए, चोरों को कौन करेगा पता नहीं, तो इसलिए पैसिव वॉइस, तो चोरों को गिरफ्तार किया जाना चाहिए थीव्स, और उसके बाद चाहिए था, सॉरी चाहिए था, तो क्या हो जाएगा थीव्स, उसके बाद फिर क्या है should have been, should have been, तो should have been, उसके बाद क्या करना चाहिए था गिरफ्तार, तो गिरफ्तार करने की इंग्लिश अरेस्ट और अरेस्ट की थर्ड फॉर्म अरेस्टेड, तो thieves should have been arrested, चोरों को गिरफ्तार किया जाना चाहिए था, thieves should have been arrested, इस तरह से ये सेंटेंस हो गया। अब इसको इन केस नेगेटिव बनाते हैं या इंट्रोगेटिव बनाते हैं, <coughs> तो अगर इंट्रोगेटिव बनाते हैं तो शुड पहले आ जाएगा सब्जेक्ट के, नेगेटिव बनाते हैं तो not should के बाद में आ जाएगा। जैसे तुम्हें एक काम करना चाहिए, you should do one work, तुम्हें एक काम कर, नहीं करना चाहिए तो you should not do one work, हमेशा फर्स्ट ऑक्सिलरी के बाद नॉट आ जाता है, तो you should not do one work. इसी तरह से क्या तुम्हें एक काम करना चाहिए तो शुड पहले आ जाएगा, should you do one work, should you do one work. इसी तरह से उसे अखबार पढ़ना चाहिए था तो he should have read a newspaper, उसे अखबार नहीं पढ़ना चाहिए था तो he should not have read a newspaper, he should not have read a newspaper, उसे अखबार नहीं पढ़ना चाहिए था। अब क्या उसे अखबार पढ़ना चाहिए था, क्या उसे अखबार पढ़ना चाहिए था, should he, Should he, should he have read a newspaper, क्या उसे अखबार पढ़ना चाहिए था? Should he have read a newspaper, क्या उसे अखबार पढ़ना चाहिए था? इसी तरह से ये तो है ही है इंट्रोगेटिव, क्या मैं अब जाऊं? Should I go now, क्या मैं अब न जाऊं? Should I not go now. ठीक है, बाकी तो इंट्रोगेटिव है, वह तुम्हारा भाई होगा, he should be your brother, क्या वह तुम्हारा भाई होगा? तो should he be your brother. वह तुम्हारा भाई नहीं होगा, he should not be your brother. होना चाहिए भी हो जाएगा, he should not be your brother, वह तुम्हारा भाई नहीं होना चाहिए, और तुम्हारा भाई होगा, he should be your brother, दोनों का अर्थ एक ही होता है। पीडीपी को देशभक्त पार्टी होना चाहिए था, तो PDP should have been a patriot party, और नहीं होना चाहिए था तो PDP should not have been, PDP should not have been a patriot party. और क्या पीडीपी को देशभक्त पार्टी होना चाहिए था? तो शुड पीडीपी, शुड पहले आ जाएगा, should PDP have been a patriot party, ये हो जाएगा। अगर तुम मेरी बात मानो तो मैं तुम्हारी मदद करूंगा, if you should obey my talk I would help you. और अगर तुम मेरी बात न मानो तो मैं तुम्हारी मदद करूंगा, तो if you should not obey my talk I would help you, ये ऐसे हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह से अदालत में सच बताया जाना चाहिए, the truth should be told in court. अदालत में सच नहीं बताया जाना चाहिए, तो the truth should not be, the truth should not be, not be told in court. ठीक है, चोरों को गिरफ्तार किया जाना चाहिए था, सॉरी, क्या अदालत में सच बताया जाना चाहिए, तो शुड पहले आ जाएगा, should the truth be told in court, ऐसे हो जाएगा। चोरों को गिरफ्तार किया जाना चाहिए था, तो thieves should have been arrested. चोरों को गिरफ्तार नहीं किया जाना चाहिए था, तो thieves should not have been arrested. और क्या चोरों को गिरफ्तार किया, किया जाना चाहिए था, तो should thieves have been arrested. तो इस तरह से हो जाएगा। तो ये सभी सेंटेंसेस थे जो मैंने आपको करके बताए। आज के लिए इस वीडियो के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी ही आपके लिए आ, कोशिश करेंगे बनाने की। तब तक के लिए thank you, bye bye.